Hi guys welcome back to Nava तो आज मैंने चॉकलेट बिस्किट की रेसिपी ट्राई की। आज क्यों? इससे मैं पहले दो बार बना चुकी हूँ। दो बार बना चुकी हूँ एंड ये इतने टेस्टी होते हैं। तो मैंने सोचा
अबे जल्दी बोल कल सुबह पनवेल निकलना।
कि क्यों ना मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर करूँ। तो इसको बनाने के लिए हमको कुछ भी ज़्यादा नहीं चाहिए, वो आप वीडियो में देख लो। एंड ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं, मीठे होते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो हमें इसके लिए कोको पाउडर तो चाहिए ही है, मेन चीज़ ये है, बाकी आप वीडियो में देख लो।
इसे बनाने के लिए हमें चाहिए cocoa powder, sugar, baking powder, flour, milk, butter. तो चलिए गाइस अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमको एक कटोरे में गेहूँ का आटा लेना है। आप चाहो तो मैदा भी ले सकते हो। और फिर हमें इसमें डालना है कोको पाउडर। कोको पाउडर डालना है। अगर आपके पास कोको पाउडर ना हो तो आप चॉकलेट के छोटे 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 टुकड़े करके भी डाल सकते हो। और अगर आप मेल्टेड चॉकलेट डालो, मतलब कि आप मेल्ट करके डालो चॉकलेट को, तो वो आपको सबसे लास्ट में करना है ये काम, मतलब मेल्टेड चॉकलेट का काम आपको लास्ट में करना है अगर आप मेल्टेड चॉकलेट लो तो। अगर आप कुछ भी ड्राई चीज़ डालो, जैसे लाइक पाउडर टाइप, मतलब <laughs> कोको पाउडर टाइप, शुगर, इस टाइप की चीज़ें ड्राई होती है, लिक्विड नहीं होती है, इसलिए ड्राई आप पहले डाल सकते हो। डाल सकते क्या हो, डालना ही है, ड्राई पहले डालना है ताकि लिक्विड अगर आप पहले डालोगे तो अच्छा नहीं बनेगा, मतलब सही नहीं होगा इसका मिक्सचर। तो फिर आपको डालना है मीठा सोडा, हम इसे मीठा सोडा भी कहते हैं, इसको कहते हैं वैसे तो। हमें डालना है बेकिंग पाउडर, मतलब कि हिंदी में बोलते हैं मीठा सोडा। अब मैं कंफ्यूज होती हूँ गाइस, बेकिंग पाउडर होता है या बेकिंग सोडा, <laughs> नाम तो पता नहीं है, इनकी चीज़ें बना रही हूँ। <laughs> तो मैं क्या करूँ गाइस, मेरे को नाम याद नहीं होते आसानी से बिल्कुल भी, और मेरे को कोई ऐसे नॉलेज वॉलेज नहीं है, तो फिर मैं क्या बोलूँ आपको। मीठा सोडा कहते हैं, ये मेरे को पक्का हो चुका है, बट बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा इंग्लिश का नहीं पता। तो आप उसमें डाल सकते हो शुगर, डाल सकते हो क्या भाई, डालना ही है, मैं कुछ भी बोल रही हूँ, मतलब कि शुगर डालना है क्योंकि कोको पाउडर डाला है तो शुगर तो ऑफकोर्स होगा ही। वैसे भी अगर कोको पाउडर नहीं डलता तो भी डलता है, शुगर तो ज़रूरी होता है ऐसी चीज़ों में। तो हमको शुगर डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर देना है इन सब चीज़ों इसको। फिर लास्ट एंड चीज़ रहती है, जो कि चीज़ है सबसे मेन चीज़, वो है, बताऊँ कौन सी है? पहले आप मिक्स मिक्स कर लो अच्छे से। सो इसका कलर कुछ ऐसा हो जाएगा। हाँ वैसे आप चॉकलेट डालो एक्स्ट्रा में भी तो ज़्यादा अच्छा है। और अब हमें इसमें मिल्क डालना है, वही चीज़ थी, मैंने आपको बता दी, ये लास्ट चीज़ है मिल्क। आप इसमें और भी अपनी फेवरेट फेवरेट चीज़ डाल सकते हो, जैसे कि चॉकलेट भी डाल सकते हो कोको पाउडर के साथ भी। ज़रूर थोड़ी एक एक चीज़ डाले कोको पाउडर या फिर चॉकलेट, दोनों भी तो डाल सकती है। तो फिर दोनों भी डाल सकती है और आप ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हो इसमें। एंड फिर मिल्क से हमको आटे की तरह अच्छी तरह से इसका एक डो बना लेना है। हुँ? इसको अच्छी तरह से, वो क्या कहते हैं उसको, ऐसे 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 करते हैं आटे को बनाने को। आटा <laughs> क्या कहते हैं यार इसका मतलब गूंथना, ठीक है, गूंथना है। आपको एक इसका जो है डो बनाना है, ओके। गूंथना ही कहते होंगे, हाँ गूंथना तो कहते ही हैं, बट पता नहीं मैं क्या बोलने वाली थी। तो आपको मेरी बात समझ में नहीं आती होगी ना, मैं कुछ भी बोलती हूँ, है ना। तो आपको मिल्क डालकर धीरे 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 मतलब मिल्क डालकर फिर फिर मिक्स करना है, मिल्क डालकर फिर मिक्स करना है। सो ये मेरी वीडियो लेट आई बिकॉज़ मैंने जो अभी जो मैं वॉइस भर रही हूँ इसकी, वो मैंने इतनी देर, इतने दिनों से नहीं भरी थी, भरी नहीं जा रही थी। और कल मैं कहीं फंक्शन में भी गई थी तो मेरे को टाइम भी नहीं मिला, इसलिए तो ये वीडियो लेट आई है। और इसको हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। एंड देखो इसका कलर देखो गाइस, चॉकलेट की तरह आ रहा है बिकॉज़ ये चॉकलेटी बिस्किट है और ये खाने में ना इतने अच्छे होते हैं, टेस्टी। ये वैसे मैंने ना खुद बनाई है ये रेसिपी, इसलिए आपको ज़रूर घर पर ट्राई करनी है। एंड आपको चख कर, बना कर चख कर आपको मतलब कि पहले बनाना है फिर चखना है, फिर आप मेरे को कमेंट में बताना कि कैसा था, ताकि मैं भी तो जानूँ मेरे खुद की मन की रेसिपी बनाई हुई कैसे होती है। इतनी भी मेरे खुद की नहीं बनाई हुई, मैंने कुछ कुछ देखा था इंटरनेट पे इन सब चीज़ों का कि मतलब लाइक कौन कौन सी चीज़ें डलती है, जैसे कि आटा डलता है या मैदा डलता है या फिर इस टाइप की देखिए, बट पूरी की पूरी नहीं देखी इंटरनेट पे, ठीक है। सो अब आपको जो है गूँथना है, बट मैंने एक गलती की थी इस वीडियो में जो आपको पता चल जाएगी। एक सेकेंड, वो गलती मैंने पहले कर ली है या अब करूँगी? हाँ अब करूँगी। ये देखो मैंने घी डाल दिया, घी मैंने ज़्यादा डाल दिया। आपको पहले डो को साइड में रखकर पूरी तरह से कटोरे को जो है अच्छी तरह से घी से भरना और एकदम कम घी लेना, आपको ज़्यादा नहीं लेना है। तो मैंने कुछ ज़्यादा घी ले लिया, फिर मैंने ना इसको कपड़े से पोंछा था, ज़्यादा घी ले लिया इसलिए मैंने इसको कपड़े से पोंछा था इसलिए। तो आप ही गलती ना करें, इसलिए आपको जूम ही दिखेगा। देखो पूरी कटोरी भी नहीं आ रही है, आधी कटोरी ऊपर से कट रही है। तो मैं क्या करूँ अब, मेरे पास तो किचन में कुछ है नहीं ऐसी चीज़, इसलिए मैंने खुद का जुगाड़ लगा कर वीडियो करी है। और यार मेरा स्टैंड था, कैमरा स्टैंड, वो क्या करें अब टूट गया। अब अब कुछ कर तो नहीं सकते, अब जुगाड़ ही लगाना है। अब लाएंगे तो नया लाएंगे, और क्या कर सकते हैं ना। तो इसका अच्छी तरह से डो बनाकर हमको इस, इस डो में से छोटी छोटी बॉल निकाल कर, मतलब कि छोटे छोटे पीस करके, क्या बोल रही हूँ, छोटे से टुकड़े निकालने जि, जिनका एक बिस्किट हो सके। फिर आपको उसको गोल गोल करके इस टाइप का शेप दे देना है, ठीक है। सो देखो इस तरह से गोल गोल करो, गोल गोल करो, गोल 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 गोल, एंड फिर इसको दबा लो। <laughs> ये गड़बड़ हो गई, कभी कभी गड़बड़ हो जाती है गाइस, इंसान से गड़बड़ होती है, गलतियाँ तो इंसान से होती है। तो गाइज़ आप सबसे पहले तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दो। आप सब्सक्राइब भी नहीं करते हो, ना ही आप देखते हो वीडियो मेरी, ना ही आप शेयर करते हो, इसलिए व्यूज़ भी नहीं आते हो, और ना ही आप कमेंट करते हो, ना ही सब्सक्राइब, कुछ भी नहीं करते हो ना। तो हम बिस्किट को एक थाली में, मतलब कि एक प्लेट में, हमको प्लेट या थाली कुछ भी ले सकते हो आप, कोई भी चीज़ ले सकते हो, उस पर रख कर शुगर शुगर का छिड़काव करना है, पीछे से भी आगे से भी, सा, सारी तरफ से, मतलब कि सब तरफ से, हाँ। तो आपको शुगर शुगर लगानी है, दोनों साइड से लगानी है, ओके। फिर आपको एक पैन लेना है, जैसे मैं कर रही हूँ, घी लगा रही हूँ पैन पे, बटर घी आप कुछ भी ले सकते हो। जिस जिस स्टेप में मैंने घी यूज़ लिया, आप उस स्टेप में आप बटर भी ले सकते हो। बटर तो ज़्यादा अच्छा होता है। मैंने घी लिया है <laughs> बटर यहाँ पे है नहीं मेरे पास, इसलिए। सो, आपको ये जो है ऐस इस टाइप से सेकना है, मतलब कि इस टाइप से फ्राई करना है। आप चाहो तो तेल में तल सकते तेल में तल सकते हो, और <coughs> अगर आपके पास ओवन है तो आप उसमें भी लगा सकते हो। मेरे को कोल्ड है गाइस, अभी तक भी कोल्ड है, अभी तक भी। मैंने कितने दिनों से मैं बोल रही हूँ कि मेरे को कोल्ड है, अभी तक भी नहीं उतरा है। सो, आपको बिस्किट को दो चम्मच से, मतलब कि आपको दोनों हाथों में दो दो चम्मच लेनी है, <laughs> मतलब कि एक हाथ में एक चम्मच लेनी है, आपको दो चम्मच रखनी है, और उनसे मतलब कि फ्राई करने, मतलब कि अल्टन पलटन, मतलब कि उलटना है पलटना है इस टाइप से। एंड आप गैस की फ्लेम ना तेज़ भी कर दिया करो गाइस। वैसे आप जब ये वाला स्टेप करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ आएगी, मतलब कि कुछ ज़्यादा ही आवाज़ आएगी, छड़ छड़ ऐसी इस टाइप की फ्राई वाली आवाज़ आएगी। और अगर आप छोटे हो, मीन्स अगर आप थर्टीन ईयर के नीचे वाले बच्चे हो, तो आपको ये नहीं करना चाहिए। अपने मम्मी या पापा या फिर अपने कोई बड़े से करवाना चाहिए ये काम। तो आप सावधानी बरतना पड़ेगा आपको ये स्टेप करते हुए। सो, ये डिश बहुत टेस्टी होती है। हाँ, तो मैं क्या कह रही थी, हाँ, कि आपको ये जो काम है, मतलब ये वाला फ्राई वाला स्टेप है, ये आप थर्टीन ईयर के नीचे वाले उसको करना चाहिए because जो बच्चे होते हैं थर्टीन ईयर के नीचे वाले वाले बच्चे, उन, उनसे ना ये सावधानी नहीं बरती जाती है। उनके लग जाती, चोट लग जाती है, हाथ जल जाता है इसलिए। और देखो गाइस ये बिस्किट ना कितने अच्छी तरह से बने हैं। आप चाहो तो इस पर डेकोरेशन कर सकते हो, जैसे कि जेम्स या फिर स्प्रिंकल टाइप में, और कितना अच्छा ही है है ना? गाइस मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। मेरे को एंड इंट्रो के लिए कुछ नहीं मिला, इसलिए मैंने अपनी फ़ोटो डाली है। <laughs> और मैंने आपको अभी बोला था ना कि मैं कल फ़ंक्शन में गई थी, और ये फ़ोटो उसी फ़ंक्शन की है, उसी फ़ंक्शन में मैंने खींची थी, ये बैकग्राउंड उसी का है। एनिवर्सरी की।